कुछ समय बाद जब टोपी वाला उठा तो उसने टोपियों वाले थैले को खाली देखा। जब उसकी नींद खत्म हुई तो उसने देखा कि अरे टोपियों वाला थैला तो खाली है। आसपास शोर की आवाज़ सुनकर उसने पेड़ की तरफ़ देखा तो पाया कि वहाँ ढेर सारे बंदर टोपियाँ पहने पेड़ पर खेलने में व्यस्त थे। क्या उसने देखा कि टोपियाँ तो झोले में है ही नहीं। फिर आवाज़ें आनी थी तो उसने क्या किया, आवाज़ें आ रही हैं, उसने देखा अरे ये तो पेड़ पर बंदर बैठे हैं और मेरी टोपियाँ पहनकर बैठे हैं और आपस में खेल रहे हैं। टोपी वाले को बहुत गुस्सा आया। आता है ना कि अपनी चीज़ इधर उधर हो गई, मैं बेचने निकला था, मेरा नुकसान हो जाएगा, तो उसे बहुत गुस्सा आ गया। वह बंदरों को गुस्सा दिखाने लगा। क्या करने लगा? गुस्सा दिखाने लगा। उसकी देखा देखी बंदर भी नकल करने लगे। वो गुस्सा दिखा रहा था, बंदर ने भी गुस्सा दिखाया। बंदर तो नकलची होते हैं। तब वह गुस्से में ज़मीन पर पेड़ पटकने लगा। पेड़ क्या करना? पटकने लगा। बंदर भी टहनियों पर पेड़ पटकने लगे। बंदर भी उसकी नकल करके वैसे ही करने लगे। टोपी वाले को एहसास हुआ कि बंदर तो उसकी नकल कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? नकल। जब टोपी वाले ने गुस्सा दिखाते हुए अपने सिर से टोपी उतारकर ज़मीन पर फेंक दी। क्या किया? टोपी वाले ने गुस्सा दिखाया और ज़मीन पर टोपी फेंक दी। बंदरों ने भी अपनी टोपियाँ उतारकर ज़मीन पर फेंक दी, क्योंकि बंदर तो नकलची होते हैं। उन्होंने नकल की उसकी तो टोपियाँ भी ज़मीन पर फेंक दी। टोपी वाले ने जल्दी जल्दी सारी टोपियाँ इकट्ठी की और वहाँ से चला गया। देखो टोपी वाले ने सूझबूझ की ना, अगर वो ज़्यादा खटपट मारता करता उनको तो बंदर तो टोपियाँ लेकर ही चले जाते, पहन कर ही चले जाते। इसलिए कोई भी काम करना चाहिए तो बहुत सूझबूझ से करना चाहिए, सोच समझ कर करना चाहिए, है ना। और धैर्य के साथ, धीरज से, बहुत जल्दबाजी नहीं मचानी चाहिए। जल्दबाजी मचाने से अपने काम खराब हो जाते हैं, है ना बच्चों। अच्छी थी ना, बहुत बढ़िया थी टोपी वाले की, है ना। इसलिए हमें भी धैर्य और सूझबूझ से काम करना चाहिए और तभी हमारी जो प्रॉब्लम होती है वो सॉल्व हो जाती है, समस्या का हल हो जाता है, है ना।